नमस्कार दोस्तों अमारी यूटूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है जो की मेरे पास एक और कॉमेंट आया था बहुत अच्छा कॉमेंट है इन्होंने कॉमेंट में लिखा हुआ है पचास लोगों के लिए अलू मटर की सबजी और बुंदी दाना देना है वही मसाले के बारे में और कुल खर्चा बताए क्या क्या समाल लगने वाला है मान के चलते हैं 50 लोगों के लिए सबजी है हमारी एक ठीक है 3-4 किलो अलू कर सकते हो ठीक है वो कैसे जैसी कि मान के चलते हैं यदि हम तरीधार सबजी बनाते हैं अलू मुटर की सबजी है यदि तरीधार सबजी बनाते हैं तो 3 किलो कर सकते हो यदि थोड़ी टाइट लचकदार सब्जी बनाना चाते हो तो 5 किलो अलू कर सकते हो यहाँ पर जैसी कि यहाँ पर मैंने 1 किलो मटर दाना बताया है 3 किलो अलू ठीक है और 6 लिटर रिफाइंड ठीक है और 10 गिराम बड़ी इलाईची और 50 गिराम लाल मिर्ची 50 गिराम आल्दी पाउडर और 50 गिराम धनिया ठीक है एक किलो टमाटर यदि सुकी सबजी बनाना चाहते हो तो आप डेड किलो कर सकते हो ठीक है एक किलो टमाटर एक किलो प्याज और सो गिराम दनिया हैरा ठीक है और पचास गिराम लसुन और सो गिराम मिर्ची हैरी ठीक है पचास गिराम अध्रक ये चीजें हमने लिख लिए हैं पर टोटल हमारा खर्चा हो गया है 1600 रुपी ठीक है जो की सब्जी बनाने के लिए 1600 रुपी हमारा खर्चा हो गया इसके अलावे यह दिन बुंदी दाना देखते हैं मैक्सिमम 6 किलो बुंदी दाना लगने वाला है यहां पर हमारा 6 किलो बुंदी दाने जो मैक्सिमम आपके पास जो भी भाव चल रहा है बजार का भई 120 रुपी है 130 रुपी है सो से लेके डेड़ सो की बीच में आपने बुंदी दाना मिलने वाला है ठीकर लेकिन मैंने 120 रुपिय का भाव लगाया है 750 रुपिय बुंदी दाने के हो गए अब आरे टोटल 2350 रुपिय खर्चाने वाला है गुजारिश करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंदाई होगी पसंदाई है तो इसे लाइक कर देना हमारे चल्द पर नए हो तो सबस्क्राइब कर लेना धन्यवाद जाहिन फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ